हाँ जी बच्चा पार्टी, शुरू करें। सो, मैं विपिन एक बार फिर आपके सामने, और आज मैं लेकर आया हूँ lecture number 71 on SmartRead vocab. As always आज के इस लेक्चर में मैं डिस्कस करने वाला हूँ SmartRead ड्रिल नंबर 71 में जो पैसेज हमने आपके लिए पिक किया है इंग्लिश लैंग्वेज का, उसके difficult, complex, important words, phrases, idioms या फिर फ्रेजल वर्ब्स को। तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले एक और अनाउंसमेंट आपके लिए इंपॉर्टेंट वन, वो क्या है? वो ये है कि 25% का जो ऑफर है वो इस समय चल रहा है SmartKeeda के सभी प्लान्स पे। फर्स्ट सितंबर से ये ऑफर स्टार्ट हुआ था और आज इसका आखिरी दिन है, रात के 12 बजे यानी ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक ये ऑफर आपके लिए अवेलेबल है। चाहे तो SmartRead कोर्स, चाहे कोई और दूसरा plan, for example C M model pro हो, चाहे स्पीड ड्रिल्स हो, चाहे जो क्वांट की हमने बुक अभी रिसेंटली लॉन्च की, या फिर mock test, full length sectional topic test, जो भी आपके मन में है बाय करने के लिए और आप रुके हुए थे कि डिस्काउंट आएगा तब बाय करेंगे, so here is the discount और ये आज आखिरी दिन है। So make your decision fast. ठीक है, अभी के लिए मैं वापस आ जाता हूँ हमारे लेक्चर पे। सो स्टार्ट करते हैं इसको। आज का पहला वर्ड है आपके सामने कैलिब्रेटेड। रेफरेंस क्या है कैलिब्रेटेड का? Clearly mental health can not be neglected anymore, it needs a calibrated policy. Okay, meaning carefully assessed, set और एडजस्टेड। पहली बात तो ये पास्ट पार्टिसिपल है, एडजेक्टिव की तरह यूज हो रहा है यहाँ पे। केयरफुली असेस्ड, पूरी तरीके से असेस किया गया, सेट किया गया या एडजस्ट किया गया। अब किस कॉन्टेक्स्ट में? जिस तरीके से कोई व्यक्ति किसी इंस्ट्रूमेंट को यूज़ करता है उससे पहले वो उसको सेट करता है। एग्जाम्पल के तौर पे जब आप सब्ज़ी खरीदते हैं मार्केट में, तो अभी तो शायद वो वाले आ रहे हैं ना, वेइंग मशीन वैसी आती है जिस पे बस रख दो और वो नंबर आ जाता है। पुराने टाइम में कैसा होता था, तराजू है ना, वेइंग बैलेंस जिसको बोलते हैं। तो तराजू को, तराजू पे सामान रखने से पहले, वाट रखने से पहले उसको जो शॉपकीपर होता था वो ऐसे, वेंडर होता था वो ऐसे पकड़ के देखता था, उसको प्लेन पे लेके आता था ताकि जो बीच में जो कांटा होता है बिल्कुल सेंटर में आ जाए, ठीक है, पॉइंट नीचे की तरफ फेस करे एग्जैक्टली 90 डिग्री पे। सो, उसको पहले वो सेट करेगा असेस करके, एंड then जब वो कैलिब्रेटेड हो जाता है तब वो उस पर वाट रखता है और इस तरफ वो सामान रखता है और फिर वो मेजर करता है ताकि कोई गलती ना हो, है ना। तो उसको हम बोलते हैं कैलिब्रेटेड इंस्ट्रूमेंट। अब ये जो भी स्केल है इसमें कोई खामी नहीं होनी चाहिए, किसी भी तरीके की खामी नहीं होनी चाहिए, कोई एरर नहीं होनी चाहिए, पूरी तरीके से कैलिब्रेटेड होना चाहिए, तब आप इससे मेजर कर पाएंगे। ठीक है, इसको और बेटर वे में समझते हैं। हमारे सामने चार सेंटेंसेस हैं, देखते हैं क्या कॉन्टेक्स्ट है और किस तरीके से कौन सा सेंटेंस सही है और कौन सा गलत। The calibrated strategy allowed the company to navigate the market challenges effectively. अब कोई स्ट्रेटजी थी आ, किसी कंपनी के कॉन्टेक्स्ट में, वो कैलिब्रेटेड थी, पूरी तरीके से असेस कर ली गई कि अगर हम ये चीज़ करेंगे, ये मूव लेंगे तो क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। ठीक है, सो स्ट्रेटजी कैसी थी? कैलिब्रेटेड, एडजेक्टिव की तरह यूज हो रहा है। Allowed the company to navigate the market challenges effectively.
उस स्ट्रेटजी ने कंपनी को अलाउ किया कि वो मार्केट चैलेंजेस को आसानी से इफेक्टिवली फेस कर सके। बिल्कुल सही sentence. The doctor calibrated the patient symptoms as a cause of her emotional stress. नहीं, ये मुझे सही नहीं लग रहा। डॉक्टर कैलिब्रेट कर रहा है पेशेंट्स के सिम्टम्स को, no, doesn't make any sense. The architect calibrated design took into account both aesthetics and functionality. अब कोई आर्किटेक्ट हैं, उनकी जो डिज़ाइन है वो कैलिब्रेटेड है, पूरी तरीके से असेस की गई, नपी तुली, और उन्होंने डिज़ाइन बनाते समय ध्यान रखा कि एस्थेटिक्स और फंक्शनैलिटी दोनों का ध्यान रखा जाए। एस्थेटिक्स सौंदर्य शास्त्र, यानी कि जैसे हम जब अपने घर के लिए वॉशरूम वगैरह के लिए टाइल्स खरीदते हैं तो हम देखते हैं ना कि यार वॉल के जो टाइल्स है वो फ्लोर के टाइल्स से कहीं ना कहीं मैच करें, कंट्रास्ट हो या मैच करें, तो हम एस्थेटिक्स देखते हैं कि इस चीज़ को यहाँ रखा जाएगा तो सुंदर लगेगी ये, या लाइट्स ऐसी होनी चाहिए तो ये निखर के सामने आएगा, एस्थेटिक्स, ठीक है। और फंक्शनैलिटी जिस काम के लिए वो यूज़ हो रहा है, सो दोनों का ध्यान रखा आर्किटेक्ट ने अपनी डिज़ाइन में जो कि कैलिब्रेटेड थी। सेंटेंस बिल्कुल सही है। Her calibrated diet plan was tailored to meet her specific health needs. अब उनका जो डाइट प्लान था फीमेल का, लेडी का, वो कैलिब्रेटेड था, नपा तुला है ना, सेट किया हुआ पूरी तरीके से उनकी नीड्स के अकॉर्डिंग, टेलर्ड, टेलर्ड यानी जैसा उनको चाहिए था, उनकी बॉडी वेट के अकॉर्डिंग, बीएमआई के अकॉर्डिंग, उसी तरीके से उसको बनाया गया। सेंटेंस बिल्कुल सही है। सो ये सेकंड वन वॉज इनकरेक्ट, बाकी सारे सेंटेंस हमारे सही हैं। सो आई होप आपको समझ में आ गया हो मीनिंग एंड कॉन्टेक्स्ट। सिनोनिम्स की बात करें तो मेजर्ड, असेस्ड, इवेल्युएटेड, ठीक है। एंटोनिम्स हैफेजर्ड, बिखरा हुआ, इरेटिक, अगेन इसका पैटर्न ना हो, इरेटिक हम किसी प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं, इरेटिक रेन पैटर्न, अनप्लान्ड जिसकी प्लानिंग न की गई हो, तो ये सारे एंटोनिम्स के तौर पे कंसीडर किए जाएंगे। Next word is disquieting. Quiet शांत, क्वाइटिंग शांत करने वाला, पर डिस लगाए उसके आगे प्रीफिक्स यानी कि अशांत करने वाला, है ना, बेचैनी पैदा करने वाला, डिस्क्वाइटिंग। कोई ऐसी इवेंट हो, कोई ऐसा ऐसी घटना आप देख लें, कोई ऐसा एक्सपीरियंस आप कर लें जो डिस्क्वाइटिंग है, तो यानी वो आपके अंदर एंग्जाइटी पैदा कर रहा है, आपको एंग्शियस कर रहा है, बेचैनी पैदा कर रहा है आपके अंदर। एग्जाम्पल रेफरेंस पढ़ते हैं पहले। This means that the treatment gap in the country is an extremely disquieting 80%. Okay, आगे भी कुछ होगा, अभी यहाँ पे अधूरा सेंटेंस है। मीनिंग क्या है डिस्क्वाइटिंग का? इंड्यूसिंग फीलिंग्स ऑफ एंग्जाइटी और वरी। आपके मन में बेचैनी पैदा करे या चिंता पैदा करे, उसको हम बोलते हैं डिस्क्वाइटिंग। एग्जाम्पल के तौर पे ये इमेज है कोविड नाइन्टीन जब ये वेव आई 2021 में, उस समय जो सिनेरियो था शमशान घाट पे, अगर ऐसा किसी ने भी ऐसा एक्सपीरियंस किया हो पर्सनली, भगवान ना करे कोई करे, पर जब कोई कर रहा है इसको एक्सपीरियंस तो उसके लिए कितना डिस्क्वाइटिंग होगा। ऐसे ही मतलब बॉडीज़, डेड बॉडीज़ जलाई जा रही हैं उनको एक तरीके से। आप देखें कि स्पेस कितना है, है ना, मतलब थोड़ी थोड़ी दूरी दूरियों पे, थोड़ी थोड़ी स्टेप्स पे, थोड़े स्टेप्स पे इतनी सारी बॉडीज़ रखी हुई हैं और उनको जलाया जा रहा है। शमशान भूमि है। आ, मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस किया इस चीज़ को जब कोविड ट्वेंटी ट्वेंटी वन हुआ, पहले मेरी सिस्टर गुजरी और उसके बाद मेरे फादर की डेथ हुई। सो जब दोनों टाइम पे जब मैं गया तो मैंने देखा वहाँ पर वहाँ पे शमशान घाट पे लाशों के ढेर लगे हुए थे, यानी और वहाँ पे टोकन मिल रहे थे। अमेजिंगली वहाँ पे टोकन्स मिल रहे थे जो कभी नहीं होता है, इतनी लाशें थी वहाँ पे, है ना। तो इट वॉज डिस्क्वाइटिंग, है ना, कि मेरे फादर का जो नंबर था वो आई बिलीव सेवेंटी टू था। हम पहुँचे थे वहाँ पे around eleven o'clock in the morning और नंबर आया था रात को एक बजे। सो अगेन ओवरऑल जो दो जो पूरा एक्सपीरियंस था, the overall experience was horrific, horrible, disquieting. Scenes कैसे थे? डिस्क्वाइटिंग। आई होप आप रिलेट कर पा रहे हो, आप समझ पा रहे हो एटलीस्ट कि क्या आ, ऐसे सिनेरियोज पे बीतती है किसी के ऊपर। जस्ट अ बिट गाइस। हाँ जी बच्चों, आई एम सॉरी, कॉल आ गया था। चलिए आगे मूव करते हैं जल्दी से। सेंटेंसेस पढ़ते हैं। The disquieting silence in the court room made everyone uneasy. Silence, जो जो कोर्ट रूम में साइलेंस था, कोई ऐसा केस चल रहा है वहाँ पे जो फैसला आने वाला है और कुछ बहुत इंटेंस वहाँ पे आर्ग्यूमेंट्स हुई, उसके बाद जब फैसला आने वाला है उससे पहले जो साइलेंस था वो ऐसा था डिस्क्वाइटिंग, बेचैन कर देने वाला, पता नहीं जज साहब क्या रिजल्ट देंगे या क्या जजमेंट पास करेंगे। सो ये साइलेंस कैसा था? डिस्क्वाइटिंग, बेचैन कर देने वाला सेंटेंस सही है। The disquieting aroma of the fresh bread गलत है। डिस्क्वाइटिंग नेगेटिव कॉन्टेक्स्ट में, एरोमा पॉजिटिव कॉन्टेक्स्ट में गलत है। खुशबू, हाँ, बेचैन करने वाली खुशबू कैसी होती है? The disquieting trend in crime rates has concern the local community. जो क्राइम रेट्स का ट्रेंड है वो कैसा है? डिस्क्वाइटिंग है। अभी जो रेप केसेस का जो ट्रेंड है, अब देखें जो रेप केसेस हमें देखने को मिल रहे हैं, सुनने को मिल रहे हैं, पढ़ने को मिल रहे हैं, वो कैसा है? डिस्क्वाइटिंग है। क्या हो रहा है हमारे देश में ना, लगातार हमें ऐसी घटनाएं सुनने में, पढ़ने में, देखने को मिल रही हैं जहाँ पे बस क्या ही बोलूँ, नो वर्ड्स, एक्सप्रेस ही नहीं कर सकते आप। सेंटेंस बिल्कुल सही है। The disquieting images in the documentary left a negative impact on the viewers. कोई डॉक्यूमेंट्री है उसमें जो इमेजेस, जो पिक्चर्स या जो वीडियो फुटेज उन्होंने यूज़ की वो कैसी थी? डिस्क्वाइटिंग थी, बेचैन कर देने वाली। आई होप आपको पूरी तरीके से समझ में आ गया हो इस वर्ड का context and meaning. Synonyms: disturbing, troubling, unsettling, agitating, मन में बेचैनी पैदा कर दे, गुस्सा आ जाए आपको, गुस्सा एजिटेटिंग वाला, बाकी सारे इमोशनली आपको थोड़ा सा अनस्टेबल कर दे।
एंटोनिम्स कंफर्टिंग, आरामदेह, प्लेजेंट, सुहावना, रीअश्योरिंग, सांत्वना दे एक तरीके से, ढांढस बधाए, तो ये सारे हमारे एंटोनिम्स के तौर पे कंसीडर किए जाएंगे। Next word is earmark. Reference, the union government earmarked rupees 600 crore in 2019, of which 93% was for tertiary institutions such as NIMHANS and the psychiatry departments of medical colleges. Okay, earmark का क्या मीनिंग है? Designate funds और resources for a particular purpose, यानी कि पैसों को या फिर रिसोर्सेज को संभाल कर रख लेना बाद के किसी काम के लिए, डेजिग्नेट कि हाँ भाई आ, अपनी इनकम में से मैं टेन परसेंट डेजिग्नेट कर देता हूँ कि हम आगे फ्यूचर में कहीं ट्रैवल करेंगे उसके लिए, या मेरे बच्चे की पढ़ाई पर खर्चा होगा, सो डेजिग्नेट कर देना, हाँ एक तरीके से उसको संभाल के रख देना, ठीक। एग्जाम्पल्स पढ़ते हैं। Smart cities mission, under the smart cities mission the government earmarked forty eight thousand crore to develop hundred smart cities. तो गवर्नमेंट ने अड़तालीस हज़ार करोड़ की राशि ईयर मार्क कर दी कि भाई हम सौ स्मार्ट सिटीज़ डेवलप करेंगे इस फंड से। PM Kisan scheme, the government earmarked 75,000 crore for PM Kisan scheme which provides direct income support to small and marginal farmers. बिल्कुल सही है, यहाँ पे भी गवर्नमेंट ने पचहत्तर हज़ार करोड़ की राशि ईयर मार्क कर दी एक पर्पस के लिए, सर्टेन पर्पस के लिए। Health infrastructure, the Indian government earmarked 35,000 crore in the union budget for COVID nineteen vaccine procurement and distribution to ensure widespread immunization across the country. Properly vaccination हो, इम्यून करें लोगों को, उसके लिए पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए बजट में अलॉट कर दिए गए, अलोकेट कर दिए कर दिए गए कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन प्रोक्योरमेंट एंड डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। सो I hope आपको समझ में आ गया हो। मुझे याद आया एकदम से, ईयर मार्क का मतलब होता है कोई निशानी, है ना, बट निशानी किस कॉन्टेक्स्ट में? आ, एक तो ये वर्ब के तौर पे आ रहा है, आप देख रहे होंगे यहाँ पे वर्ब के तौर पे जो सेंटेंसेस थे उसमें भी वर्ब के तौर पे आया। नाउन के तौर पे जनरली जो गाय भैंस होती है ना, उनके कान में जो उनके ओनर्स होते हैं वो एक मार्क लगा देते हैं ताकि वो कहीं इधर उधर गुम हो गई तो वो पहचान में आ सके कि ये किसकी गाय या भैंस है, ठीक है। सो ईयर मार्क उस कॉन्टेक्स्ट में भी यूज़ होता है। हाँ जी, अभी हमारे पास चार सेंटेंसेस पढ़ते हैं। The city council decided to earmark funds for the construction of new public parks. अब सिटी काउंसिल ने आ, कुछ फंड्स ईयर मार्क कर दिए, रख लिए संभाल के, या डेजिग्नेट कर दिए कि आगे हम कंस्ट्रक्शन करेंगे पब्लिक पार्क्स का, उसके लिए हम इसको यूज़ करेंगे। बिल्कुल सही है। The foundation earmarked resources to support health care initiatives in rural areas. अब कोई फाउंडेशन है, कोई एनजीओ है, उसने रूरल एरियाज में हेल्थ केयर इनिशिएटिव्स के लिए रिसोर्सेज को ये मार्क कर दिया कि भाई हमारे पास ये ये सामान है या ये ये चीज़ें हैं, इससे हम हेल्प कर सकते हैं इनिशिएटिव में, तो हम उसको यूज़ करेंगे। The charity earmarked a portion of the donations for children's education program, ये भी बिल्कुल वैसे ही है। चैरिटी ने ये मार्क कर लिया पोर्शन अपने डोनेशंस में से कि हम बच्चों की एजुकेशन पर लगाएंगे इसको। The artist earmarked his latest painting with unique signature style. अब यहाँ पे ये गलत है क्योंकि मैंने बताया अभी एनिमल्स के कॉन्टेक्स्ट में, खास करके जो आ, ऐसे एनिमल्स होते हैं गाय भैंस टाइप के, उनके एनिमल्स में तो ईयर मार्किंग होती है, पर यहाँ पे it doesn't make any sense. अगर मैं इसमें से ईयर हटा दूँ तो ये बन जाएगा सही। The artist marked his latest painting with a unique signature style, यानी उन्होंने मार्क कर दिया कि मेरा स्टाइल ये है, मैं ये सिग्नेचर करता हूँ तो इससे मेरी पहचान होगी। सो I hope आपको समझ में आ गया हो। सिनोनिम्स डेजिग्नेट, एलोकेट, रिजर्व, और एंटोनिम्स की बात करें तो इग्नोर, मिसयूज। इग्नोर मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है, मिसयूज तो सही है, ईयर मार्क करना, संभाल के रखना और उसी फंड्स को आप मिसयूज कर रहे हैं। इग्नोर मैं एक बार और देख लूँगा, है ना, और अगर मुझे लगा कि सही है किसी भी कॉन्टेक्स्ट में तो मैं कमेंट पिन कर दूंगा, बट अभी मुझे गलत लग रहा है, ठीक है, मुझे ये कॉन्टेक्चुअली सही नहीं लग रहा इग्नोर। चलिए आगे बढ़ते हैं। Ascribe is the is the next word. Reference क्या है? Poor policy attention is often ascribed to the lack of political will. Ji, meaning क्या है एस्क्राइब का? Regard something as being due to a cause, कारण, यानी किसी बात को किसी और दूसरे आ, कारण से आप जोड़ दें, उसको हम बोलते हैं एस्क्राइब। वर्ब के तौर पे यूज होता है। आ, आ, दो स्लाइड्स एक जैसी हैं। चलिए हाँ जी, एग्जाम्पल्स पढ़ते हैं। Many historians ascribe the success of the empire to its efficient administration, यानी बहुत सारे हिस्टोरियंस एम्पायर कोई है साम्राज्य, उसकी सक्सेस का जो संबंध जोड़ते हैं किससे जोड़ते हैं? एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन से, कि भाई वहाँ पे जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो बहुत एफिशिएंट था, प्रभावशाली था, इसीलिए वो एम्पायर सक्सेसफुल रहा। बिल्कुल सही है sentence. The critics ascribe the film's failure to poor marketing and lack of promotion. अब जो आलोचक हैं वो जो फिल्म फ्लॉप हो गई या फेल हो गई उसका श्रेय किसको देते हैं? उसका श्रेय देते हैं वो poor marketing and lack of promotion, कि प्रमोशन ही नहीं किया भाई आपने, फेल तो होनी ही है। The students ascribe the equation to solve the complex problem, doesn't make any sense, यहाँ पे इस बात का कोई मीनिंग निकल के नहीं आ रहा। The coach ascribe the team's victory to their hard work and dedication. Coach जो टीम की विक्ट्री हुई वो किसको उससे जोड़ते हैं, किसको श्रेय देते हैं? उनके हार्ड वर्क को, टीम के हार्ड वर्क को और उनकी डेडिकेशन को, जो टीम मेंबर्स थे। सो एस्क्राइब का मतलब एक तरीके से संबंध जोड़ना या श्रेय देना, है ना, जनरल कॉन्टेक्स्ट में।
सिनोनिम्स की बात करें तो एट्रीब्यूट, असाइन, अ क्रेडिट, एक तरीके से आप क्रेडिट दे रहे हैं किसी और को, किसी और काम का, है ना। एंटोनिम्स डिसएसोसिएट, अलग करना उससे, डिनाई, रिजेक्ट, मना करना, नकार देना, नहीं इनकी सक्सेस का श्रेय मुझे नहीं जाता, इनको ही जाता है, ठीक है। सो आप रिजेक्ट कर रहे हैं एक तरीके से, डिनाई कर रहे हैं। चलिए, हाँ जी बच्चा पार्टी, सो दैट्स इट। आज सिर्फ चार वर्ड्स थे, पर ये चार वर्ड्स आपके लिए होमवर्क के तौर पे आपके सामने हैं, और जब तक ये होमवर्क आप कंप्लीट नहीं करेंगे मुझे संतुष्टि नहीं मिलेगी, क्योंकि अगर आप मेरा लेक्चर देख रहे हैं तो प्लीज़ इस होमवर्क को कंप्लीट करें। होमवर्क क्या है? हर एक वर्ड पे आपको बनाना है आपका खुद का एक सेंटेंस उसके सही कॉन्टेक्स्ट में, और ड्रॉप कर देना है आपके सेंटेंसेस के कॉम्बिनेशन को इस वीडियो लेक्चर के कमेंट सेक्शन में। अगर आप ऐसा करते हैं तो सबसे ज़्यादा आप लर्न करते हैं। दूसरा काम, मैं अवेलेबल हूँ Telegram पे। जिन भी बच्चों ने स्मार्ट रीड कोर्स परचेज कर लिया है आज ही कर लें, क्योंकि डिस्काउंट आज खत्म हो जाएगा 25% वन। करने के बाद आपको क्या करना है, अपना इस जो स्मार्ट रीड कोर्स का जो पेमेंट का स्क्रीनशॉट है मेरे साथ शेयर करें, और मैं शेयर करूंगा हमारे प्राइवेट Telegram ग्रुप का लिंक। ग्रुप ज्वाइन करें because actual discussion and mentorship उसी ग्रुप में हो रही है। तीसरा काम, पूरा लेक्चर आपने देखा, लेक्चर देखने के बाद आपको जाना है आपके स्मार्ट रीड कोर्स के डैशबोर्ड पे और अटेम्प्ट करनी है smart read drill number 71। Result screen से आपको पिक करनी है उसकी आपकी आरसी स्पीड और आपका आरसी लेवल क्या रहा इस पर्टिकुलर एक्सरसाइज में, और ड्रॉप कर देना है दोनों के स्क्रीनशॉट्स को हमारे प्राइवेट Telegram ग्रुप में, so that I can check, I can assess, I can gauge your performance and then I will be able to help you accordingly. मैं विपिन आपसे मिलता हूँ एक नए लेक्चर में कुछ नए वर्ड्स के साथ। Take care.